हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ सांभर की रेसिपी। देखिए, मैंने बिना प्याज यूज करे सांभर बनाई है और खाने में बहुत टेस्टी बनती है ये। और जिस तरीके से मैं सांभर बनाती हूँ, आज आप सभी के साथ मैं अपना तरीका शेयर करूँगी। तो सबसे पहले मैंने अरहर की दाल ले ली है और इस घंटे के लिए इसे भिगो कर रख देंगे। देखिए, ये अच्छे से फूल जाएगी, उसके बाद हम इसे अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद इसे कुकर में डाल देंगे। देखिए, अच्छे से दाल फूल गई है तो अब इसे अच्छे से धो लेते हैं। अब मैंने कुकर में पानी पहले से ही चढ़ा लिया है और पानी गर्म हो गया है देखिए, तो अब इसमें डाल दूँगी मैं अपनी दाल। और अब मैं इसमें डाल दूँगी अपनी कटी हुई लौकी। देखिए, लौकी को मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है, ये देखिए, और अच्छे से धो लिया है। तो अब इसे हम दाल में डाल देंगे। तो दाल और लौकी ये दोनों एक साथ चढ़ा लेने और इसमें डाल देने हमें नमक और हल्दी। जिस तरीके से हम दाल उबालते हैं उसी तरीके से हम ये उबाल लेना है। ये देखिए, मैंने हल्दी डाल दी है और नमक डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा मेथी दाना। देखिए, आप कभी भी अरहर की दाल बनाएं तो उसमें मेथी दाना ज़रूर डालें। मेथी दाना डालने से अरहर की दाल कभी नुकसान नहीं देती है, क्योंकि अरहर की दाल कुछ लोगों को सूट नहीं करती है। तो इस जब आप मेथी दाना डालकर बनाएंगे तो दाल बिल्कुल भी नुकसान नहीं देगी। अब देखिए, मैंने इमली ले ली है और इमली को मैंने गर्म पानी में भिगो दिया है। भिगोने के बाद ये अच्छे से फूल जाएगी, तो इस तरीके से हाथ से मसल कर इसको, इसका सारा रेशा गुठलियों से अलग कर लेना है। और जब ये रेशा अच्छे से अलग हो जाएगा तो इसे एक छन्नी में इस तरीके से छान देना है। देखिए, जब भी आप इमली को भिगोएं तो इमली को चार से पाँच बार अच्छे से धो लीजिए पहले, उसके बाद भिगोइए। अभी ये हमारा इमली का पानी सांभर में डालने के लिए तैयार है। तो अब हम अपनी सब्जियों को स्टीम कर लेते हैं। देखिए, मैंने कुछ सब्जियां यूज की हैं सांभर में डालने के लिए, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप की हैं वो, जैसे कि गाजर, बीन्स। आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हों, गाजर, बीन्स, मटर, आप सब सब्जियां डाल सकते हैं इसमें, लेकिन हल्की सी उन्हें पहले स्टीम कर लीजिए। अभी देखिए, ये हमारी दाल और लौकी हमारी उबल गई है अच्छे से, तो इसे चमचे से इस तरीके से अच्छे से घोट लेंगे। देखिए, सांभर तभी टेस्ट आता है सांभर का प्रॉपर, जबकि हमारी दाल और लौकी अच्छे से उबल जाएं और बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो जाएं। ये देखिए, अब ये देखिए सब्जियों को बस ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक स्टीम करनी है। अब सब्जियां हमारी स्टीम हो गई तो इन्हें एक छन्नी में हम निकाल लेंगे इस तरीके से। जब सब्जियां आप इस तरीके से अलग से डालेंगे तो इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है सांभर में। तो आप सब्जियां इसी तरीके से डालिए। ये देखिए, हमारे इमली का पानी तैयार है। ये हमारे मैंने बारीक बारीक टमाटर काट लिए हैं और ये मैंने फ्राई करने के लिए राई दाना, सरसों दाना, साबुत लाल मिर्च और करी पत्ता ले लिया है। देखिए, ये चारों ही चीज़ें सांभर में फ्राई करने के लिए मेन होती हैं, तो ये चारों चीज़ें आपको ज़रूर चाहिए। अब मैंने एक पतीला ले लिया और उसमें सरसों का तेल चढ़ा दूँगी। तेल को अच्छे से पकने के बाद इसमें हम अपना राई, सरसों, लाल मिर्च और करी पत्ता डाल देंगे सबसे पहले।
जब ये अच्छे से चटक जाएँगे तो इसमें डाल देंगे हम अपने टमाटर। टमाटर डालने के बाद अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपने सारे मसाले। सबसे पहले डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक। देखिए नमक इतना डालना है जिससे कि हमारे टमाटर गल जाएँ, क्योंकि नमक हम ऑलरेडी दाल में डाल चुके हैं उबालते टाइम। ये डाल दिया मैंने धनिया पाउडर, थोड़ी सी डाल दूँगी इसमें हींग क्योंकि हल्दी भी हम डाल चुके हैं, और थोड़ी सी डाल दूँ कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और टमाटर को अच्छे से पका लेंगे। टमाटर जब अच्छे से पक जाएगा तो उसके बाद हम इसमें अपनी स्टीम करी हुई सब्जियाँ ऐड कर देंगे। अभी मैंने सब्जियाँ डाल दी हैं, अब इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद डाल देंगे हम इसमें अपना इमली का पानी। अब ये डाल दिया मैंने इमली का पानी और इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे, का वेट करेंगे। जब इसमें उबाला जाएगा ये देखिए, तो अब इसमें डाल देंगे हम अपनी सांभर। सांभर डालने के बाद इसे पका लेंगे। पाँच से सात मिनट पकाने के बाद ये हमारी सांभर तैयार हो जाएगी। तो आप भी ट्राई कीजिए। मैंने इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाला यूज नहीं किया है, ना ही सांभर मसाला डाला है, ना ही प्याज डाली है, लेकिन फिर भी इसका टेस्ट लाजवाब है। तो आप भी एक बार ट्राई कीजिए। आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.